हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं डिटरमिनेंट एक्सरसाइज 4.6 का क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं क्या है। Solve system of linear equation using matrix method. Matrix method का यूज करते हुए हमारे पास जो लीनियर इक्वेशंस दे रखी हैं इनके वेरिएबल्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। मींस सॉल्यूशन से मतलब क्या है, एक्स वाई जेड जो वेरिएबल है उनकी वैल्यू हम फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इन इक्वेशन से अपनी एक मैट्रिक्स फॉर्म करनी पड़ेगी। वो कैसे होगी, जो भी हमारे यहाँ पे कोफिशिएंट्स है वेरिएबल के वो हमारे क्या बन जाएंगे, एलिमेंट्स ऑफ मैट्रिक्स। यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट क्या है वन, फिर माइनस वन, फिर वन, आगे क्या है टू, वन, माइनस थ्री, फिर क्या है वन, वन और वन। ये बन गई हमारी ए मैट्रिक्स। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए यहाँ पे। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे बी मैट्रिक्स बनाएंगे। बी मैट्रिक्स के अंदर क्या होते हैं बच्चों, जो भी ये D one, D two, D three की वैल्यू होती है ना, वो हो गई हमारी बी मैट्रिक्स फोर, जीरो और टू। उसके बाद हमारी एक्स मैट्रिक्स होती है। एक्स में क्या होते हैं, हमारे वेरिएबल्स होते हैं, एक्स वाई जेड तीन वेरिएबल है हमारे लीनियर इक्वेशंस में, तो उसकी मैट्रिक्स बन गई। क्लियर है। अब सबसे पहले हमें क्या करना होता है, डिटर्मिनेंट ए फाइंड आउट करना होता है कि वो हमारा नॉट इक्वल टू जीरो है या नहीं है। जीरो होगा तो सॉल्यूशन ही एग्जिस्ट नहीं करेगा, फिर उसके लिए अलग मेथड, अलग चीज करनी पड़ेगी हमें। तो क्या करना है, यहाँ पे डिटर्मिनेंट ए निकाल लेंगे। क्या करेंगे, यहाँ पे वन इंटू ये लाइन कट गई, ये लाइन कट गई, वन की वन से मल्टीप्लाई वन, माइनस थ्री की ये प्लस थ्री हो जाएगा, माइनस ऑफ माइनस वन क्या हो गया प्लस वन, ये लाइन कट गई, ये कट गई, वन की टू से multiply two, minus of minus three क्या हो जाएगा प्लस थ्री, फिर प्लस में वन इंटू ये लाइन कट गई, ये कट गई, टू की वन से मल्टीप्लाई टू माइनस वन। तो डेटर्मिनेंट ए का सॉल्यूशन क्या आ गया, थ्री प्लस वन क्या हो गया फोर, वन जा फोर, प्लस में टू प्लस थ्री फाइव वन जा फाइव, टू माइनस वन क्या हो गया वन की वन से मल्टीप्लाई वन, फाइव और फोर नाइन और वन क्या हो गया टेन। तो डेटर्मिनेंट ए का सॉल्यूशन आ गया हमारे पास टेन, जो कि नॉट इक्वल टू जीरो है। इतनी बात क्लियर है। अब सॉल्यूशन कैसे फाइंड आउट होगा वो देख लो। जो हमारी इक्वेशन लिखी जाती है A X is equal to B की फॉर्म में होती है। अब यहां पे हमें क्या चाहिए, एक्स की वैल्यू, क्योंकि एक्स के अंदर ही तो हमारे तीनों वेरिएबल हैं, तो एक्स का सॉल्यूशन निकालना है हमें। तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ए इनवर्स बी। पहले हमें ए इनवर्स निकालना पड़ेगा इस मैट्रिक्स का, उसकी बी फिर बी से मल्टीप्लीकेशन कर देंगे, रिजल्ट आ जाएगा। अब ए इनवर्स निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले बच्चों कोफैक्टर्स निकालने पड़ेंगे। ए वन वन निकालना है, एक दो बताऊंगा मैं, बाकी मैं यहां पे आपको डायरेक्टली निकाल के लिख दूंगा मैं, क्योंकि मेरी प्रैक्टिस है, मैं जल्दी निकाल सकता हूं। आपको पता लग चुका है कोफैक्टर्स कैसे निकलते हैं। ए वन वन कैसे लिख लेगा, माइनस वन की पावर वन प्लस वन और M one one, M one one का मतलब माइनर ऑफ वन वन, ये लाइन कट गई, ये कट गई, वन की वन से multiply one, minus of minus three four हो गया। तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरा one multiply four equal to four आ गया।
ऐसे ही ए वन टू और निकाल के दिखा देता हूं, माइनस वन की पावर वन प्लस टू और माइनर क्या आ जाएगा M one two, minus one की ओड पावर है तो माइनस वन मल्टीप्लाई में, ठीक है। यहां पे क्या आ जाएगा M one two, first row second column cut गई, टू की वन से मल्टीप्लाई टू और प्लस थ्री क्या हो जाएगा फाइव, फाइव की माइनस वन से मल्टीप्लाई माइनस फाइव आ गया। अब ऐसे ही निकाल देता हूं मैं, ए वन थ्री निकालेंगे वो आ जाएगा वन, फिर ए टू वन निकलेगा मेरा ये आ जाएगा टू, फिर ए टू टू निकलेगा वो क्या आ जाएगा मेरा वन और वन माइनस जीरो जीरो आ जाएगा, फिर ए टू थ्री निकाल लेंगे तो वो आएगा मेरा माइनस टू। यहाँ पे देखते रहना जो ओड पावर है ना, यहाँ पे टू और थ्री फाइव ओड आ गया तो नाइन्टी परसेंट चांस है माइनस आएगा, बट कैलकुलेशन जरूर करनी है, ठीक है। ए टू थ्री आ गया, फिर उसके बाद क्या निकलेगा हमारा ए थ्री वन वो आएगा टू, ए थ्री टू हमारा आएगा फाइव क्योंकि माइनस फाइव आएगा, माइनस से मल्टीप्लाई होके प्लस फाइव हो गया। ए थ्री थ्री निकाल लेंगे वो क्या आ जाएगा हमारा थ्री। सारी वैल्यूज आ चुकी। अब यहां पे हम क्या निकाल लेंगे, पहले एडजॉइंट ए निकाल लेंगे। एडजॉइंट ए क्या होगा, ये सारी वैल्यू लिखो क्या है, फोर माइनस फाइव और वन, फिर two zero minus two, two five और थ्री, इसका ट्रांसपोज। तो adjoint A is equal to किसके हो गया हमारा, इसका ट्रांसपोज करना है। ट्रांसपोज का मतलब पता है आपको अच्छे से, जो हमारी रोज है उनको कॉलम बना लो। तो ये हमारी रो है तो कॉलम बनाएंगे फोर माइनस फाइव और वन, ये हो जाएगा टू जीरो माइनस टू, और ये टू फाइव थ्री रो है तो ये बच्चों थर्ड कॉलम बन जाएगी two five three. Adjoint A आ गया आपके पास। अब क्या निकालना है हमें, ए इनवर्स। ए इनवर्स क्या होता है, one by determinant A into में एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक है। तो ए इनवर्स क्या हो गया, one by determinant of A का सॉल्यूशन क्या आया था आपका टेन, तो वन बाय टेन इंटू में four two two minus five zero five one minus two और थ्री। ये बात क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब सॉल्यूशन देख लो कैसे होता है हमारा। X is equal to क्या होता है, A इनवर्स बी। X क्या है हमारी मैट्रिक्स एक्स वाई जेड की, लिख दी भाई। ए इनवर्स क्या निकला है, one by ten into A matrix क्या बनी है हमारी, ए इनवर्स क्या बना है फोर टू टू माइनस का फाइव जीरो फाइव और वन माइनस टू और थ्री। इसकी मल्टीप्लाई किससे करेंगे, बी मैट्रिक्स से। बी की वैल्यूज क्या है, फोर जीरो और टू। मल्टीप्लीकेशन क्या होती है, रो की कॉलम वाइज। इस तरीके से एरो जरूर लगाएंगे, गलती नहीं होगी, ठीक है। लेफ्ट साइड क्या है हमारी variable X Y Z, one by ten को रहने दो बच्चों बाहर, अंदर देख लो अब। फोर की फोर से मल्टीप्लाई सिक्सटीन, टू की जीरो से मल्टीप्लाई जीरो, टू की टू से मल्टीप्लाई प्लस में फोर, फिर माइनस फाइव की फोर से करेंगे माइनस का ट्वेंटी, जीरो की जीरो से की तो जीरो, फाइव टू जा हो गया टेन, वन की फोर से की तो फोर, माइनस टू की जीरो से की तो जीरो, थ्री की टू से की तो थ्री टू जा सिक्स। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। एक्स वाई जेड X Y Z is equal to क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, ऊपर क्या है 16 और 4 क्या हो गया बच्चों 20, 20 को 10 से डिवाइड करेंगे तो क्या हो गया हमारा 2 आ गया। माइनस ट्वेंटी में से 10 गया, माइनस टेन को 10 से डिवाइड करेंगे माइनस वन आ गया। 6 और 4, 10 को 10 से डिवाइड किया 1 आ गया। तो यहां पे कंपेयर करो आप, x की वैल्यू क्या होगी 2, y की वैल्यू क्या होगी माइनस वन और z की वैल्यू क्या होगी 1। ये हो गया हमारा आंसर। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, समझ में आ गया होगा क्वेश्चन, बिल्कुल सिंपल था। ये मैंने ज्यादा डीपली इसलिए नहीं बताई, टाइम वेस्ट होता, बहुत बड़ी वीडियो हो जाती, ठीक है। ये आप चीजें सीख चुके हैं इसलिए मैं बार-बार इनको रिपीट नहीं कर रहा हूं। कोई भी प्रॉब्लम आपको लगे nexa classes आपका सपोर्ट करेगा, मैं दिल से आपका सपोर्ट करूंगा, इसीलिए व्हाट्सएप नंबर भी दे रखा है बच्चों के लिए कि उनकी कुछ ना कुछ हेल्प हो जाए, ठीक है। आप भी प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आपके अपने टीचर की इतनी बात तो मान ही सकते हो, और चैनल को ज्यादा से ज्यादा जूनियर्स में भी शेयर करो। Thank you students for watching nexa classes video.